Salman Khan की Dabangg 3 दमदार, लेकिन Sonakshi Sinha के फैंस को मिलेगा झटका। आपका स्वागत करते हैं BOLLYGRAD के गलियारे में। भारत की शूटिंग खत्म होते ही Dabangg 3 की शुरुआत हो जाएगी। इस फिल्म के लिए सलमान फैंस के साथ साथ Sonakshi Sinha के फैंस भी काफी खुश हैं। आखिर चुलबुल पांडे और रज्जो की जोड़ी तो सुपरहिट है ही, लेकिन बता दें Dabangg 3 में Sonakshi Sinha का रोल काफी छोटा कर दिया गया है। दबंग या दबंग 2 की तरह यहां रज्जो पूरी फिल्म में नहीं दिखेंगी। Dabangg 3 में रज्जो का किरदार सिर्फ कुछ ही मिनटों का है। सलमान सोनाक्षी बस कुछ ही सीन्स में साथ दिखेंगे। दरअसल फिल्म के स्क्रिप्ट इस तरह तैयार की गई है कि पूरा फोकस चुलबुल पांडे के किरदार पर है, बल्कि निर्माता ने इस बार चुलबुल पांडे के किरदार को ही अलग अंदाज में पेश करने की रुचि दिखाई है। देखना दिलचस्प होगा कि Dabangg 3 फैंस को कितना इम्प्रेस कर पाती है, क्योंकि सीक्वल फिल्मों से उम्मीद काफी बढ़ जाती है। फिल्म का निर्देशन प्रभु देवा करेंगे, जबकि प्रोडक्शन की जिम्मेदारी सलमान खान खुद या अरबाज खान निभा सकते हैं। रिपोर्ट्स की माने तो सलमान खान की Dabangg 3 की कहानी रियल घटना पर आधारित है। Dabangg 3 में एक असली पुलिस वाले की कहानी दिखाई जाएगी। ये पुलिस अफसर नोएडा के हैं और कुछ समय पहले इनका एक बाहुबली पॉलिटिशियन के साथ जबरदस्त भिड़ंत का किस्सा वायरल हुआ था। फिल्म नोएडा के एक पुलिसकर्मी की कहानी है। यही वजह है कि मेकर्स ने इसे खास बनाने के लिए सेट की जगह रियल लोकेशन पर ही शूटिंग करने का फैसला किया है। प्रभुदेवा ने कहा है कि फिल्म के स्क्रिप्ट का काम पूरा हो चुका है। सलमान भी स्क्रिप्ट सुन चुके हैं। जल्द ही फिल्म फ्लोर पर आ जाएगी। Dabangg 3 में कॉमेडी, इमोशन, एक्शन सभी कुछ है। कास्ट नहीं है फाइनल। दरअसल Dabangg 3 की कास्टिंग अभी तक फाइनल नहीं हो पाई है। सलमान खान, Sonakshi Sinha ने लुक टेस्ट दे दिया है, लेकिन कई किरदार अभी फाइनल होने हैं, लिहाजा फिल्म को फ्लोर पर आने में फिलहाल कुछ देरी हो सकती है। अरबाज खान ने Dabangg 3 के बारे में बात करते हुए कहा है कि टाइगर जिंदा है की तरह Dabangg 3 भी लोगों को पसंद आ सकती है, क्योंकि फ्रेंचाइजी के लिए लोगों में अलग तरह की बेसब्री होती है। ये एक ब्रांड होती है, लिहाजा हम भी लोगों को कुछ परफेक्ट देना चाहते हैं। Dabangg 3 अब 2020 के अंत तक रिलीज हो सकती है। अब फिल्म सलमान खान की है तो किसी बड़ी डेट को ही लॉक करेगी। ऐसे में माना जा रहा है कि Dabangg 3 अगले साल की दिवाली या क्रिसमस पर धमाका कर सकती है या फिर 2020 तक के लिए टाल दिया जाएगा। आज के लिए बस इतना ही। आप हमें कमेंट करके बताइए कि Sonakshi Sinha का छोटा रोल होने से Dabangg 3 पर क्या फर्क पड़ेगा।